बीमा संशोधन विधेयक 2021 के पक्ष में बोलने के लिए खड़ा हुआ हूं। मैं माननीय वित्त मंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद और साधुवाद देता हूं कि आपने यशस्वी प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो आपने ये बिल आज सदन में लाने का काम किया है। हम सब अच्छी तरह सभापति महोदय जानते हैं कि आज से पहले, कुछ वर्ष से भी पहले लोग बीमा इंश्योरेंस का मतलब ही सिर्फ समझते थे LIC, कि जीवन बीमा हो गया वही इंश्योरेंस हो गया। कंसेप्ट धीरे धीरे बदला है। देश के अंदर में लोगों को धीरे धीरे अब ये कंसेप्ट आ गया है कि आपके हाथ का जो मोबाइल है वो भी इंश्योरेंस हो सकता है, उसका भी इंश्योरेंस आप करा सकते हैं। पहले सिर्फ एक जीवन पर था। पहले लोग गाड़ियों का इंश्योरेंस कराते थे, थर्ड पार्टी करा लिया कि कहीं रास्ते में चेकिंग में दिखला सके कि हमने इंश्योरेंस कराया, वो पेपर मात्र का होता था। परंतु आज हिंदुस्तान के लोग अपनी जवाबदेही को समझते हुए, अपने इस बात का एहसास करते हुए अब लोग कंप्रेसिव इंश्योरेंस भी कराते हैं। धीरे धीरे लोग अब घरों का इंश्योरेंस, अब हर एक सेक्टर में इंश्योरेंस अब हो रहे हैं। महोदय, ऐसे हालत में ये बहुत जरूरी है। और आज कोविड-19 के बाद जो स्थिति देश में बनी है, आज लोगों को अपने जीवन का महत्व समझ में आ रहा है और आज लग रहा है कि एक था कि एक उम्र का समय तकाजा पूरा करने के बाद कोई व्यक्ति की मृत्यु होती थी। आज भला चंगा व्यक्ति भी आज इस पूरी जो विश्व में ये व्यापक जो ये बीमारी है जिससे चलता फिरता आदमी भी मृत्यु को प्राप्त कर रहा है। आज हमें जरूरत है कि ऐसे इंश्योरेंस की जिससे कि भगवान न करे अगर किसी को कुछ हो जाए तो उसके परिवार के लोग सड़क पर ना आ जाएं, हम उन्हें एक सुरक्षा दे सकें, हम उन्हें एक व्यवस्था दे सकें। 2000 में 26% से FDI को बढ़ाकर 49% किया गया। उसके बाद अब फिर जाकर 49% को बढ़ाते हुए 74% का माननीय मंत्री महोदया ने आज इस सदन में लाया है। आप देखेंगे तो अन्य देशों की तुलना में बहुत कम बीमा की पैठ हमारे हिंदुस्तान में है। भारत में GDP के बीमा प्रीमियम के प्रतिशत के रूप में अनुमानित अगर आप माने तो 2001 में 2.71 था, जो 2019 में 3.76 हो गया। अगर यही हम विश्व स्तर पर देखेंगे तो पैठ 3.35% ही है, और जबकि उन 2019 में गैर जीवन क्षेत्रों में 3.88% है। इस मामले में आज पूर्व के समय में होता था कि लगातार लोग इंश्योरेंस के बाद क्लेम के लिए महीनों चक्कर लगाते थे। जब से एफडीआई का आगमन हुआ है, जब से अन्य कंपनियां भी हिंदुस्तान में आई है, उसके बाद हमारे स्वदेशी कंपनी सहित विदेशी कंपनी भी बीमा सेटलमेंट में बहुत कम समय लेते हैं और चाहते हैं कि हम हैंड टू हैंड बीमा सेटलमेंट भी करें। इसमें मैं माननीय मंत्री महोदय से ये कहना चाहूंगा कि आपने जो इंश्योरेंस सेक्टर में जीएसटी 18% इस पर लगाते हैं, ये कोई लग्जरी गुड नहीं है। इंसान अपने जीवन और अपने बहुमूल्य वस्तुओं का इंश्योरेंस कराता है, इसको 5% के स्लैब में इसका रखना चाहिए ताकि कम से कम लोगों को इन कम प्रीमियम लगना पड़े। सभापति महोदय, आज की जो इस परिस्थिति के अंदर में विदेशी एफडीआई के आने के बाद, खासकर कोरोना कोविड-19 के बाद जो देश में बेरोजगारी बढ़ी है, हम उन नौजवान को इस बीमा क्षेत्र में एक अच्छे रोजगार की उपलब्धता करा सकते हैं। उन्हें हम एक अच्छा स्वावलंबी बनने का, स्वरोजगार की योजनाओं पर काम करने का हम उन्हें एक मौका दे सकते हैं। ये माननीय प्रधानमंत्री जी की ही सोच है कि आज हमारे देश के जो नौजवान हैं उनके अंदर भी ये है क्षमता कि वो इस सेक्टर को बहुत बखूबी चला सकते हैं और बहुत खूबी लोगों तक जानकारी पहुंचा सकते हैं। आज के समय में इंश्योरेंस के माध्यम से ही हम पूरे देश के अंदर में अपने हर चीज़ की व्यवस्था को इंश्योर कर रहे हैं और पूरे देश के कारण आज हम दुनिया के अंदर में आज इस पैमाने पर खड़े हैं। चाहे वो जीवन रक्षक दवाएं हो, घर हो, गाड़ी हो, आदमी के हाथ में सब, कोई भी व्यक्ति का हाथ में कोई भी सामान हो, सब आज इंश्योर्ड हो रहा है। इंश्योरेंस होने के बाद आज हमें इस बात का है कि अगर हमारा वो बहुमूल्य चीज़ अगर किसी कारण से नष्ट होता है, चोरी हो जाता है, तो हमें उसका क्लेम मिलता है, आज हम उस पैसे को पा सकते हैं। यही सबसे बड़ी इस बीमा संशोधन में है कि हम कैसे लोगों को अधिक से अधिक सुरक्षित कर सकें, कैसे अधिक से अधिक देश के लोगों को रोजगार उपलब्ध करा सकें, कैसे देश के अंदर में फॉरेन करेंसी की विदेशी धन का आगमन हो सके। इसी के तहत में ये संशोधन बिल लाया गया है। मैं इस संशोधन बिल के पक्ष में कहते हुए आपको ने मुझे समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।